उत्तर प्रदेश के किसान परिवार में चन्ने पुनीत मलिक के परिवार में ये तीन भाई बैयन थे। पिता तिली पुलिस में कारे रत थे। 2004 में पिता का एक सड़क दुर्खटना में निधन हो गया। अब सारे जिम्मधारी पुनीत के ओपर थी। पुलिस परिवेश के वज़ा से पुनीत का सपना भी डिवेंस में नौकरी पाने का था। इसी वज़ा से पुनीत ने बारवी एक अख्षा के बाद ही नौकरी पाने के कोशिश शुरू कर दी। साथ ही उन्होंने बी-ए-पी कर ली। 2007 में इनका अपनी मेहनत से दिलिफरिस में कॉंस्टेबल की बद पर चैन हुआ। 2020 में इन्होंने एक वंचित अपराधी को गिरफतार किया जिस पर 50,000 रुपे का इनाम था। इसके लिए उन्हें असाधारण कारे प्रशकार से समानत किया गया और दोबर अच्छे कारेों के लिए सीपयों और भी मिला। का विवरन एकात्र करने का काम दिया गया। एक साल से भी अधिक समय तक टीम के सदस्य मृतक किशनलाल के परिवार के साथ लगातार संपर्क बनाए रखे। अलग अलग स्रोतों से लगातार खोजमिं करते हुए आखिरकार ये इन फगोड़ों तक पहुँचने में सफल हुए। किशनलाल की रहतिया के समय उनकी पतनी सुनीता करवती थी। बाद में सनी नाम का उनका एक बेठा हुआ। टीम ने जब किशन को मारने वाले अशोक यादफ को ठूड़ लिया तो फिर सुनीता और उनके बेचे सनी को लखनव आने के लिए कहा। अरोपी अशोक यादफ को देखते ही सुनीता बेहोश हो गई। टीम के सदस्य चौक करने हुए। और उन्होंने राहत के सांस ली कि खठोर परिक्ष्रम के बाद आखिरकार उन्होंने इतने पुराने हत्या के एक मामले को सुलजा लिया। 2017 में हैट कॉंसेबल कुनीत मलिक ने पिछले 6 महिने में 70 से जादा भबोड़े अपराधियों को पकड़ कर जेल पहुंचाया है। इतने कम समय में इतने अच्छी काम को पढ़ने के लिए टीसिपी श्री सागर सिंग कलसी ने भी उन्हें बहुत सराहा है। अभी पुनीत एटीस नॉर्थ में तेनाथ हैं। ये धा वर्दी कानंदा के आवाज में आज का किस्दा खाकीगा।